जहींद अवरीवन वेलकम बैक टो आर यूटूब चैनल लक्षे इंडियन आर्मी तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे था थ्री लिविंग लेजेंड्स अफ इंडियन आर्मी जिनको उनकी बहादूरी के लिए हाइस्ट गैरेंटरी अवार्ड परमीर चक्र से नवाजा गया तो चलिए जानते हैं वे कौन-कौन है तो विडाउट वेस्टिंग एनी टाइम वीडियो को शुरू करते हैं लेट्स बिगेंड्स लिविंग लेजेंड इस नाइप सुविदार बाना सिंग नाव रिटाइड ऑनरी कैप्टेन बाना सिंग सेकेंड इस ग्रेनेडियर योगेंद्र सिंग एदो नाव रिटाइड ऑनरी कैप्टेन योगेंद्र सिंग एदो थर्ड इस राइफल मैन संजे कुमार नाव सुविदार मेजर संजे कुमार तो चलिए उनके बारे में जानते हैं कि उनका जन्म कब और कहा हुआ और वे इंडियन आर्मी के कौन से रे सब्सक्राइबरी 1949 को कडेयल जम्मु एन कश्मीर में हुआ था वे 8 बटालियन जम्मु एन कश्मीर लाइट इंफेंटरी रेजिमेंट से थे और उन्हें सियाचीन ग्लेशियर जम्मु एन कश्मीर में हुए ओप्रेशन राजीव के दावरान अदम्य वीरता प्रदर्शन के लिए 23 जून 1987 को परंबीर चक्र से नवाजा गया। सेकेंड इस ग्रेनेडियर योगेंदर सिंग एदव नाव रिटाइड ओनररी कैप्टेन योगेंदर सिंग एदव इनका जन 10 में 1980 को औरवांगबाद अहीर विलेज और सिकंदराबाद बुलंद शहर डिस्ट्रीक उ अपनी जान की बाजी तक लगा दिये थे उनको 18 गोलिया भी लगी थी और वे काफी जखमी भी हो गये थे उसके बावजुद में लरते रहे और टाइगर हिल पर तिरंगा लहरा दिये उनकी यहां अदम्य वीरता को देखते हुए 4 जुले 1999 को उन्हें परमीर चक्र से नव जगया थर्ड इस राइफल मैं संजे कुमार नाव सुविदार मेजर संजे कुमार इनका जन्म 3 मार्च 1976 को विलेच कालोल बकेन इन विलासपूर डिस्ट्रीक्ट ओफ हिमाचल प्रदेश में हुआ वे 13 बटालियन जम्मय आन कश्मीर राइफल्स रेजिमेंट में थे और कारगील वार में एरिया फ्लाट टॉप को जितने के लिए अपनी जान की बाजी तक लगा दिये थे उनकी यहाँ वीरता के लिए उन्हें 5 जुले 1999 को परंबीर चक्र से सम्मान किया गया तो दोस्तों यह थे इंडियन आर्मी के द थ्री लिविंग लेजेंज और आज के व वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत